Hello friend, welcome back. यहाँ पर इस वीडियो में बात करने वाले हैं bajaj कंपनी की pulsar n one sixty जो U S D fork suspension के साथ लॉन्च हुई थी, इसके बारे में। यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारे आपको बदलाव भी देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप ग्राफिक्स भी देख सकते हैं चेंज की गई है और इसमें आप फ्रंट में U S D fork suspension भी दे दिया गया है और भी इसमें आपको छः से सात नए अपडेट देखने को मिल जाएगी। इस वीडियो में जितने भी अपडेट हुए हैं, जो लेटेस्ट इसकी प्राइस रखी गई है, खरीदने से पहले इस वीडियो को आपको पूरा जरूर देखना चाहिए। लेकिन अगर आप bajaj कंपनी के कोई भी बाइक खरीदने के लिए सोच रहे होंगे और अगर आप देवरिया उत्तर प्रदेश से बिलोंग कर रहे होंगे तो गणेश bajaj देवरिया पर संपर्क कर सकते हैं। शोरूम का जो एड्रेस है आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, जो कि देवरिया सलीमपुर रोड कोटक महिंद्रा बैंक के बगल में है, वहाँ से संपर्क कर सकते हैं। आइए इस वीडियो में बात कर लेते हैं अपडेटेड n one sixty के बारे में, क्या कुछ यहाँ पे चेंजेस किए गए हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर चेंजेस की बात करें तो यहाँ पे फ्रंट में देख सकते हैं, इसमें आप golden upside down fork suspension दिया दिया गया है। इसके साथ ही यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे जो ग्राफिक्स है वो भी यहाँ पे चेंज कर दी गई है। जो पहले आती थी उसमें ग्राफिक्स थोड़ा सा आपको अलग मिलता था, लेकिन इसमें नए वेरिएंट में देख सकते हैं टैंक श्राउड के ऊपर आपको यहाँ पे n one sixty आपको कुछ ऐसे लाइन वाले ग्राफिक्स के साथ मिल जाती है। तो ये यहाँ पे चेंजेस किया गया है। तो ओवरऑल जो थ्री सिक्सटी इसका व्यू है वो आपको दिखा देते हैं। तो सबसे पहले इसका जो फ्रंट का लुक है वो देख सकते हैं। फ्रंट का लुक आपको पहले की तरह देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे हेड के ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको रेड और व्हाइट कलर की ग्राफिक्स मिल जाती है। बाकी यहाँ पे जो हेड पहले मिलती थी वैसे मिलता है। बाकी यहाँ पे जो इसका डी आर एल है वो देख सकते हैं और यहाँ पे single unit headlamp section मिल जाता है। बाकी यहाँ पे फ्रंट से इसका जो लुक है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं U S D fork suspension के साथ मिल जाएगा। बाकी जो इसका फ्रंट का फेंडर है ये भी यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। तो इसकी जो डिज़ाइनिंग है पहले से थोड़ा सा अलग मिल जाएगा। जहाँ पे ट्रिपल टोन की आपको ग्राफिक्स भी देखने को मिल जाती है, जहाँ पे रेड, वाइट और आपको ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाएगा। बाकी इसके साइड लुक की अगर बात करें तो यहाँ पे जो साइड का लुक है ये यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। इस नए वेरिएंट में इस नए ऑप्शन के साथ आपको नई ग्राफिक्स के साथ मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो टैंक पे जो ग्राफिक्स है देख सकते हैं, pulsar पहले की तरह थ्री डी में देखने को मिल जाता है। और टैंक के ऊपर हिस्से पर आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके का आपको मैट फिनिश और इस तरह का ग्लॉसी फिनिश आपको देखने को मिल जाएगा। ई ट्वेंटी फ्यूल कैपेबल मिल जाता है। बाकी यहाँ पे U S B charging socket पहले की तरह दी गई है। और इसका जो हैंडल बार्स है वो यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे जो स्विचेस है, यहाँ पे जो स्विचेस पहले की तरह आपको देखने को मिल जाते हैं। अभी कुछ टाइम पहले अपडेट किया गया है स्विचेस। यहाँ पे आपको पासिंग स्विच और यहाँ पे डिस्प्ले को कंट्रोल करने की स्विच, इंडिकेटर का स्विच और हॉर्न का स्विच दिया गया है। और दूसरे साइड देखेंगे तो यहाँ पे इंजन के स्विच और यहाँ पे हेडलैम्प ऑन ऑफ और आपको यहाँ पे स्टार्ट का बटन मिल जाता है। और साइड में यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको यहाँ पे ग्राफिक्स देखने को मिल जाती है। साइड में से कुछ ग्रीन तरह के आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे कोई भी ग्राफिक्स नहीं दी गई है। इंजन यहाँ पे आपको पूरी तरह से ब्लैक मिल जाता है। इंजन में भी चेंजेस किए गए हैं, लेकिन इसमें आप एयर कूलिंग कर दिया गया है। तो ये सबसे बड़ा चेंजेस U S D forks वाले सस्पेंशन में ये आपको देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पे इंजन कॉल पे कोई भी ग्राफिक्स नहीं दी गई है। साइड में देखेंगे जो इसका गियर लीवर्स है वो देख सकते हैं। जो इसका फुट पोजीशन है थोड़ा सा आपको यहाँ पे पीछे देखने को मिल जाता है, जिससे कि अग्रेसिव सिटिंग पोस्चर मिल जाए। ये फ्रेम्स आपको ब्लैक मिल जाएंगे। बाकी जो पिलियन के लिए फुट रेस्ट है वो देख सकते हैं, आपको मेटल बॉडी के साथ मिल जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे ओपन चैन मिल जाता है, लेकिन चैन के ऊपर यहाँ पे आपको फाइबर के पार्ट देखने को मिल जाते हैं। पीछे आपको यहाँ पे मडगार्ड भी देखने को मिल जाएगा। साथ ही इसमें अंदर यहाँ पे मडगार्ड दिया गया है और रियर का जो हगर है वो आप देख सकते हैं कुछ डिजाइनिंग के साथ मिल जाती है। जो इसका टेलम लुक है वो देख सकते हैं। इसको स्टार्ट करके यहाँ पे जो इसका टेलम डिजाइनिंग है वो देख सकते हैं कि लगाने के स्टार्ट करने के बाद ऐसे चल जाता है, स्पीड डिजाइनिंग की मिल जाती है। बाकी यहाँ पे आपको नंबर प्लेट के लिए लाइट भी देखने को मिल जाएगी। बाकी यहाँ पे इंडिकेटर लाइट भी देख सकते हैं, इंडिकेटर भी यहाँ पे चेंज किया गया है, इसके आगे आपको दिखाएंगे। बाकी दूसरे साइड से भी इसका यहाँ पे डिजाइनिंग देख सकते हैं, सेम ग्राफिक्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे पीछे की साइड आपको n one sixty की यहाँ पे स्टिकर देखने को मिल जाएगा। और एक और भी आपको अपडेट इसमें देखने को मिल जाता है, इसमें जो सीट है वो पहले से ज़्यादा कंफर्टेबल कर दी गई है। इसकी जो कुशनिंग है थोड़ी सी यहाँ पे इंप्रूव हो गई है, तो ये भी आपको यहाँ पे चेंजेस नज़र आ जाएगा। बाकी इधर से भी साइड आप देख सकते हैं, जो पिलियन के लिए फुटरेस्ट है वो देख सकते हैं, राइडर्स के लिए देख सकते हैं, जिसका ब्रेक पेडल्स है वो देख सकते हैं। बाकी मेन स्टैंड से और साइड स्टैंड दोनों मिल जाता है। और इधर से भी इसकी जो ग्राफिक्स है वो यहाँ पे चेकआउट आप कर सकते हैं, सेम ग्राफिक्स यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा। और दूसरे चेंजेस की अगर बात करें तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो काफ़ी सारे लोगों की डिमांड थी यहाँ पे एल ई डी लाइट के लिए, तो यहाँ पे अब आपको एल ई डी इंडिकेटर लाइट भी देखने को मिल जाता है। तो ये भी आपको यहाँ पे नया चेंजेस इस नए वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा। बाकी दूसरे और भी चेंजेस की अगर बात करें तो यहाँ पे सबसे बड़ा चेंजेस इसके मीटर कंसोल में किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एन एस टू हंड्रेड की तरह यहाँ पे टर्न बाई टर्न नेविगेशन भी ऐड कर दिया गया है। तो ये भी आपको एक नया अपडेट देखने को मिल जाएगा। पुराने वाले वेरिएंट में जो टेलीस्कोपिक के साथ आती है वहाँ पे आपको टर्न बाई टर्न नेविगेशन देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन इसमें आप बंद करके जब चालू करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं टर्न बाई टर्न नेविगेशन भी आपको देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पे gear position indicator, R P M meter, इसके अलावा यहाँ पे देखेंगे तो ऑडोमीटर, फ्यूल की जानकारी मिल जाती है। बाकी यहाँ पे स्पीड की जानकारी मिल जाएगी। और एक चीज़ और भी इसमें नया ऐड किया गया है जो कि आपको राइडिंग मोड से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे तीन राइडिंग मोड दिया गया है, तो जो स्विचेस यहाँ पे एम बटन दिया गया है वहाँ से आप टॉगल करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो पहला आपको रोड, दूसरा आपको यहाँ पे रेन और तीसरा आपको यहाँ पे ऑफ रोड, तीन राइडिंग मोड्स भी यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। ये भी ये भी सबसे बड़ा अपडेट यहाँ पे किया गया है। बाकी यहाँ पे आपको neutral light, engine check light और यहाँ पे ए बी एस का लाइट और इंडिकेटर लाइट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। तो सबसे बड़ा अपडेट इसके मीटर कंसोल में ये भी किया गया है। और यहाँ पे इंफॉर्मेशन थोड़ा सा आपको ज़्यादा देखने को मिल जाती है। बाकी जो इसका हैंडल बार्स है वो आपको पहले की तरह यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो स्विचेस है मैंने आपको बता दिया है कि अभी कुछ टाइम पहले इसमें अपडेट किया गया था, वही स्विचेस यहाँ पे देखने को मिलती है। एम बटन मिल जाता है जिससे कि आप इसको टॉगल कर सकते हैं। यहाँ पे ऑडोमीटर, ट्रिप, ये सारी जानकारी ले सकते हैं। बाकी यहाँ पे यू एस बी चार्जिंग सॉकेट दिया गया है, इसमें आपको स्प्लिट सीट मिल जाती है और इस यहाँ पे स्प्लिट ग्रेवल भी इसमें दिया गया है। तो ये सारे जो फीचर्स हैं पहले जैसे हैं, जो अपडेट हुए थे मैंने आपको यहाँ पे इस वीडियो में बता दिए हैं। यहाँ पे आपको U S D fork suspension, L E D indicator, meter console में अपडेट किया गया है। तो ये सारे अपडेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। बाकी इंजन की बात करें तो इसमें आपको इंजन पहले की तरह मिलेगा, लेकिन इसमें एयर कूल्ड इंजन कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे तो जो पुराने वाला मॉडल है यहाँ पे आपको रेडिएटर देखने को मिलता था छोटा सा, जिससे कि आपको कूलिंग मिलती थी, लेकिन यहाँ से वो हटा दिया गया है। तो सबसे बड़ा अपडेट आपको इसके इंजन में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको पहले की तरह one sixty four point eight two C C का single cylinder two valve air cooled fuel injection engine मिल जाएगा। और इसका जो इंजन है सिक्सटीन पी एस का पावर है, fourteen point six five N M का टॉर्क करती है। फाइव स्पीड तक गियर बॉक्स आपको पहले की तरह मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं किया गया है, लेकिन जो इंजन है वो ऑयल कूलिंग से यहाँ पे एयर कूलिंग कर दिया गया है। ये यहाँ पे सबसे बड़ा अपडेट किया गया है। बाकी यहाँ पे देखेंगे तो इसमें अब U S D fork suspension दे दिया गया है। बाकी रियर के साइड अगर देखेंगे तो इसमें आपको पहले की तरह यहाँ पे मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाता है। तो ये चीज़ पहले जैसी है। टायर साइज की अगर बात करें तो इसके फ्रंट में देखेंगे तो यहाँ पे हंड्रेड बाई एटी का सेवनटीन इंच के टायर्स दिए गए हैं। और रियर के साइड अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको वन थर्टी बाई सेवेंटी के सेवनटीन इंच के टायर्स मिल जाते हैं। बाकी इसके ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इसके फ्रंट में आपको यहाँ पे थ्री हंड्रेड एम एम का डिस्क ब्रेक मिल जाता है और यहाँ पे कैलिपर्स भी आप देख सकते हैं। बाकी इसके रियर में यहाँ पे टू थर्टी एम एम का यहाँ पे डिस्क ब्रेक दिया गया है। तो ब्रेकिंग सिस्टम में यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं किया गया है, लेकिन जो फीचर्स है उसकी अगर बात करें तो इस वेरिएंट में भी आपको डुअल चैनल का ए बी एस मिल जाता है। फ्रंट और इसके रियर दोनों में ए बी एस सिस्टम दिया गया है। ये फीचर्स पहले जैसी है। यहाँ पे नया एच डी fork सस्पेंशन आपको मैंने बता दिया है। मीटर कंसोल मैंने आपको दिखाई दिया है जो अपडेट हुए हैं, जो यहाँ पे नया नेविगेशन का ऑप्शन दे दिया गया है। बाकी यहाँ पे तीन राइडिंग मोड भी ऐड कर दिया गया है। तो ये सारे फीचर्स इसमें आपको मिल जाते हैं। मैंने फीचर्स के बारे में आपको ऑलरेडी बता दिया है। बाकी जो इसका एग्जॉस्ट नोड है उसकी बात कर लेते हैं। तो इसका जो आप यहाँ पे एग्जॉस्ट देखेंगे तो अंडर बेली मिल जाता है पहले की तरह। इसको स्टार्ट करके आपको इसके एग्जॉस्ट भी सुना देते हैं। बाकी जो इसकी हेडलैम्प की जो बाकी इसकी जो डी आर एस है वो देख सकते हैं। और इसमें आपको हेडलैम्प ऑन ऑफ का भी एक स्विच मिल जाता है। तो इसकी जो हेडलैम्प डिजाइनिंग है वो देख सकते हैं, आपको पहले की तरह एल ई डी के साथ मिल जाता है, फुली एल ई डी हेडलैम्प। तो यहाँ पे हेडलैम्प की डिजाइनिंग भी आप देख सकते हैं इस नए वेरिएंट में। स्टार्ट करने के बाद ही ये दोनों ऑन होते हैं। बाकी आप चाहें तो हेडलैम्प को ऑन ऑफ भी कर सकते हैं, इसमें बटन दिया गया है जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और इसमें देखेंगे तो यहाँ पे बैकलाइट भी मिल जाता है, यानी कि जो इसमें नाइट के समय इसमें लाइट भी जलेगी इसके हैंडल बार्स में, तो ये भी चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। बाकी इसके डायमेंशंस की बात करें तो इसका जो वेट है वो पहले से थोड़ा सा कम हो चुका है, दो के जी तक हल्की हो चुकी है। तो यहाँ पे जो इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको यहाँ पे एक सौ पैंसठ एम एम तक देखने को मिल जाती है। सीट की हाइट आपको सात सौ पचानवे एम एम तक देखने को मिल जाएगी। फ्यूल टैंक कैपेसिटी इसमें चौदह लीटर दी गई है। बाकी जो इसका वेट है पहले एक सौ चौवन के जी तक थी, अब इसका जो वेट है एक सौ बावन के जी तक हो गई है। तो पहले से दो के जी हल्की भी हो गई है। बाकी जितने भी अपडेट हुए थे मैंने आपको यहाँ पे इस वीडियो में बता दिया है। मेन बात आती है इसकी प्राइसिंग की, किस प्राइस रेंज में आपको मिल जाएगी। उससे पहले माइलेज की बात कर लेते हैं। तो इसमें आपको माइलेज पहले की तरह मिलेगी। इसमें आपको पैंतालीस से लेकर अड़तालीस के एम पी एल तक माइलेज मिल जाएगी।
बाकी जो इसकी सीट हाइट है उसको भी आपको बता देते हैं। चलाने के लिए आपकी हाइट कितना होना चाहिए। इसकी जो सीट हाइट है सेवन नाइन्टी फाइव एम है और मेरी जो हाइट है फाइव फुट सेवन इंच है। इस हिसाब से मेरे जो पैर है वो आप देख सकते हैं ईजिली जो पंजे हैं वो नीचे आ जा रहे हैं, दोनों पंजे आ जा रहे हैं, तो मुझे यहाँ पे चलाने में कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होगी। बाकी जो इसका सीटिंग पोस्चर है वो यहाँ पे देख सकते हैं। जो इसका फुट पोजिशन है थोड़ा सा आपको यहाँ पे सेंटर से थोड़ा सा पीछे आपको देखने को मिल जाता है, जिससे कि आपको अग्रेसिव सीटिंग पोस्चर मिले। तो यहाँ पे ओवरऑल जो सीटिंग पोस्चर है वो देख सकते हैं, थोड़ा सा हल्का सा हैंडल पास इसका आपको नीचे देखने को मिल जाता है और थोड़ा सा आपको बेंड देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आपको काफ़ी कंफर्टेबल राइड मिले और जिससे कि आप ट्रैफिक में भी आप जब लेके चलें तो आपको चलाने में मज़ा भी आए। तो ओवरऑल जो इसकी सीटिंग पोस्चर है वो देख सकते हैं। प्राइसिंग की अगर बात करें तो bajaj कंपनी की pulsar n one sixty का U S D fork suspension के साथ एक्स प्राइस उत्तर प्रदेश में एक लाख बयालीस हज़ार उनहत्तर रुपये तक रखी गई है, जिसकी on price one lakh sixty nine thousand two hundred ninety seven यानी कि एक लाख उनहत्तर हज़ार दो सौ संतानवे रुपये के आसपास में है। बाकी अगर आप देवरिया से बिलोंग कर रहे होंगे तो गणेश bajaj से इसको परचेस कर सकते हैं। वहाँ पे जो इसकी एग्जैक्ट ऑन रोड प्राइस है वो आपको पता चल जाएगी, क्योंकि कुछ एक्सेसरीज वगैरह लगवाते हैं तो पैसे थोड़े से कम या ज़्यादा हो जाते हैं। बाकी यहाँ पे इस वीडियो में इससे रिलेटेड जितनी भी जानकारी थी मैंने आपको दे दिया है। फिर भी आपके मन में कोई क्वेश्चन रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैंने इस वीडियो में आपको सारी वो जानकारी दे दी है जो आपको इस बाइक खरीदने से पहले आपको पता होना चाहिए, वो इसकी माइलेज हो या फिर इसमें जो नए बदलाव किए गए हैं वो सारी जानकारी मैंने दे दिया है। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप इसका कंपेरिजन वीडियो देखना चाहते हैं इसके पुराने वाले मॉडल से तो वो भी आपको मिल जाएगी, चैनल पे जाके देख सकते हैं। यहाँ पे इस वीडियो में इतना ही। Thank you friends, thanks for watching.